हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत साड़त है तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रहे हूँ बहुत जादा टेस्टी, हेल्दी चार लेयर वाली सेंडुच फ्रेंड्स, इसको हल्क सेंड़ुच भी बोलते हैं और यह बिना अवन के जादर यह बनाई जाती है वट अवन नहीं है वहारे पास तो हमें इसको बिना वन के सिर्फ कड़ाई में बनाके दिखाऊंगे आपको बिल्कुल मार्केट के जैसा टेस्ट लोकिंग देखी आप इसकी कितना सुन्दर लग रहे हैं अगर आप एक और सेंटुच को बना के खायेंगे न तो बार बार यहीं सेंटुच बनाके खायेंगे इतनी जादा टेस्टी है तो चलिए इसको राना स्टार कर लेते हैं तो उसके लिए लेने मैं आपड चार ब्रेट क्योंकि हम चार ले बनाएंगे आपको जितनी जुआ हैं तो मैं आपर डार हो एक चमच ओली अपर उलिव यूज कर रही हूं आप इसमें को भी को ले सकते हैं जो भी आप यूज करते हैं ने लगरा में ने लगा देके नतर् jump is a ऐक ब tutti एक रोड़ कितना सब्सक्राइब और यहित्प प्झाट घूस सब्सक्राइब करकोret बिल्कुल व Кон semaine क्या वर चल्हिक को लिया बृत बारी करने पीछेन सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब आप ले सकते हैं आप इसमें बीन से कोई आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अब यहां पर गर्म हो चुका है तो सबसे पहले हम डालेंगे लेशन क्योंकि लेशन को कच्छा पन है और निकल जाएगा लेस्न को में अच्छे से बगाना है बागी सारे सब्जी आओ को समय अलका सा इस तो देखिए लेस्न को चो चेंज हो गया है तो साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे बारी कटी हरी मीज सब्जी का में बहुत ज्यादा मैसी नहीं करना बहुत ज़्यादा गूल्डन नहीं करना है वस हलकालकासा दो दो ती दुरी मट के लिए हम इनको सौटे करेंगे तो पहले हम प्याज को इसमें मिक्स कर देते हैं साधी साथ अरीमिज जाल दी है इनको वेच्छे से मिक्स करते हुए सिर्फ एक मट के लिए पका लेते हैं हलक हम आपके बडार रहे हूं कुछी ली-चैली फ्न एकूंस वस ताaju में डाल आधी खालते हैं तो हमने मिक्स कर देते हैं तो पेस…ट रही है अगर आप आलू नहीं खाना चाहते हैं तो इनको इसकेप कर दीजिए अगर आपके बात बॉइल डालू है तो देखिए आलू को इच्छी में मिक्स करे लिया है अब इसमें डाल देंगे साथी साथ आधी चमच नमक जितना भी नमक डले आप इसी टाइम पर डाल दीजिए अब नमक अपने टेस्टो कोरिंग डाल सकते हैं मैंने आधी चमच डाला है इस टाइम पर नमक डालने से जो आलू है जंती से पक जाते हैं इसमें नमक को मैं अच्छी से मिक्स करें दिया है अब हम क्या करेंगे इसको कबर करके पकाएंगे दो से तीन मिट के लिए दो से आलू अच्छे से पक जाते हैं बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है मैंने अपस से तीन मिट पकाएं आलू को देखिए आलू को मैं आपको तोड़के दिखा देती हूं तो पहले हम इस तरह से थोड़ा सा मिक्स करें लेंगे इनको इस तरह सा प्रेस करेंगे तो आलू में इसके इसमें मिला देती हैं आल को में मैं अलकलका सा सौटे करना हैं तो यह देखिये सारी सब्साओगे मैं अच्छे स rap लिए drugします ऐसका से उपतर ही Deep कर देते हैं और इसके से वेक्स कर देते हैं लुट पर ठीम जार झालन आपर खूर करी देई ॉक्ष पर ना थे हो ल्द सब्सक्राइब लिए तो आप टमेटो सॉस नहीं है तो आप चिली सॉस भी डाल सकते हैं तो टमेटो सॉस डाल देंगे साथी साथ एक तरी चमच में आप डाल दे हूँ लाल बेच का पाउडर जिससे कि नमारी सॉस है फीकी फीकी ना लगे थोड़ा सा नमक डाल देंगे बहुत ज्यादा कुछ नहीं डालना है क्योंकि हमने सारी चीज़ा स्टपिंग में डाल रखी हैं अब चार कड़कन बंद करके टेष्ट इतना अच्छा हो गया है कि आप चट्पिंग को किसी और नास्ति के साथ भी खा सकते हैं तब यह बहुत जादा टेष्ट लगेंगी तो देखिए मैं इस तरह सारी चीओ को त्यार कर लिया है मैंने आप इस टपिंग को रख लिया है टामेटो सॉस और यह मैंने पर मार्केट वाली सॉस ली है आप चैने तो घर पर ही जो नॉर्मल चट्नी बदती है अरी चट्नी वह बना सकते हैं उसका भी आप इसमें यूज कर सकते हैं और मैंने आप ले लिया है थोड़ा सा चीज आप इसमें मॉजरेला चीज प्रॉसेस चीज फोई भी चीज ले स जाए और इसमें हम अच्छे से बटर की कोटिंग कर देंगे जिससे कि जो मारा सबसे नीचे का जो ब्रेड है यह स्वाफ्ट नहीं होगा ज्यादा इसलिए हम इसमें लगा रहे हैं अब मैंने आप थोड़े से टमाटर के स्लाइसेस ले लिए हैं तो मैं आप एक लेयर बन आदी है मैंने अब मैंने आप जो भी स्टर्पिंग बनाई है प्याज टमाटर रहा कि वह लगा देंगे थोड़ी थोड़ी चीज और फूरा चीज जाल दिया है यह देखिए इस तरह से एक लेर बन चुकी है हमारी अब हम यहां पर दूसरी लेर बनाएंगे थोड़ा सा प्रेस करते जाएंगे साथ है तो अम इने आप जो सॉस बना के रखी है उसको लगा देंगे सब्सक्राइब लगाने के बाद फिर से पर सब्सक्राइब लगाएंगे बहुत ही सिंपल सी लेयर है बट आप खाके देखना इतनी टेस्टी बनती है कि मैं बताई नहीं सकती है अप जब आप खाएंगे ना तो खुदी आपको पता चल जाएगे कितनी जार टेस्टी है करते जाएगे इस तरह से मैंने आपड दो लेयर बना ले यह देगी दो बन चुकिए है मारे अब हम फिर से एक लियार और बनाएंगे चल फिर फिर प्रोसेस लगा देती है भो भी बिना अभना त्यार कर ली हैं जैंगर्य कितने ही संदर्गहला यह देखने में मैं यह देख़ि अच्छे से कवर करें और सायड से थोड़ा सा फैला हुआ है उसको आप इस तरह से सही कर दीजिए Wait इसको बेक करने में कोई परिशानी ना हो अच्छे से इस तरह से फ्रेंड्स अगरा मार्केट में जाकी सेंड्यूच खाएंगे ना तो आपको 300-400 रुपे में मिलेगी बट मैंने घर पर इसको सिर्फ 25-30 रुपे में बना के त्यार कर लिया है और फ्रेंड्स यह है सबसे जाता लोग अच्छा लुक आए थोड़िसे हम जनिए डाल देंगे उपर से शर या से देखने लोग कूंछ ज्यादा ची आती है धुटसा चलरी अटी तो यह हमारे सेन्वेच होगई है बेग होने के लिए त्यार आप इसकी लोकिंग देख सकते हैं कितना सुन्दर कलर आ कड़ाई पतिला कुछ भी ले सकते हैं जो होड़े आपके पास है तो अब इसको दो मिनट के लिए प्री हीट करेंगी तो इसको दो मिनट के लिए इस तरह से कवर कर रख देते हैं प्रीट होने के लिए क्योंकि हम इसको अवन बना रहे हैं घर पर ही अगर अवन है तो आप इसको दो सो डिगरी से एलची से पर सिर्फ पांच मिट के लिए बेग कर लीजी तब अच्छे से पक जाएगा तो देखिए जो कडाई है कि अच्छे से प्री हीट हो गई है इसमें काफी अच्छे से इस्टेंड नहीं है तो कडोरी भी ले सकते हैं कोई प्लेट होल्टी करके रख दीजी और एक इस तरह है कि मैंने आप ले ली है स्टील की प्लेट इसको इस तरह से रख देंगे साब दानी से क्यों कडाई गरम है काफी अब इसमें रखेंगे अपनी सेंडविश जो मैंने तरह से मेल्ट ना हो जाए अगर आपको लगे कि जो चीज है मेल्ट नहीं हुआ है तो आप इसको तो और पकाद सकते हैं दो से तीन में लिए तो यहां पर इसको लगवग पकते हुए टोटल दस से बारे मिनट हो चुके हैं यह देखिए और जो सेंड़िश है आप देखि कोई बताई नहीं पाएगा कि आपने इसको बिना आवन के कड़ाई पर बनाया है तो अब मैंने आप इसको निकाल दिया है एक प्लेट में यह देखिए आप देख सकते हैं देखने में बहुत जादा सुनतर लग रही है और जो चीज है ना साइट से देखिए बुलकुल बने ना जले हैं एक्टम क्रिस्पी ब्लैड बन चुके हैं अब मैं आपको कट करके दिखा देती उन्दर से इसकी लेर कैसी आई हैं बहुत ही आसानी से कट जाते हैं एक दम चाहु से देखिए बिल्कुल बढ़िया से एक्दम सेंटिश हमारे कट चुकी है अब मैं आपक जरूर टाई करके देखना आपके घर में सभी आपकी तारिफ करेंगे कि आप बहुत ज्यादा खुस हो जाएंगे तो आप मुझे जरूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हम रेसिपी को लाइक में चैनल को सब्सक् झाल को जरूर लगी है झाल को जो जरूर झाल को से वीडियो को जरूर कि खुसक्राओ कर तो बहुत चैनल को सब्सक्ती करेंगे ओूर के पाल करेंगेंगे जरूर